हाय बाबू, कल हम लोग देखे हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का व्यंजक। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का हमारा व्यंजक क्या था? तो के क्यू बाय are था। अगर हमारा क्यू पॉजिटिव है तो भी भी हमारा क्या होगा? पॉजिटिव होगा। लेकिन यदि हमारा क्यू निगेटिव है तो भी भी हमारा क्या होगा? निगेटिव होगा। नहीं तो लिखिए important term for electric potential. विद्युतीय विभव के लिए के लिए मुख्य बिंदु। पहला नंबर, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है ये स्केलर क्वांटिटी है, ठीक ना? मतलब इसका मान पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एक स्केलर क्वांटिटी है, अर्थात इसका डायरेक्शन इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी है, अर्थात इसे सिंपल अल्जेब्रिक मेथड के द्वारा ऑपरेट किया जा सकता है, किया जा सकता है। मतलब यदि जोड़ना है तो सिंपल जोड़ हम कर सकते हैं, घटाना है सिंपल घटाव कर सकते हैं, ठीक ना? भाग देना है सिंपल भाग दे सकते हैं, गुना करना है तो सिंपली जैसे भाग देते हैं, गुना करते हैं, वैसे हम गुना कर देंगे। दूसरा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान पॉजिटिव कॉमा निगेटिव या जीरो हो सकता है। ठीक है, एक चीज और, ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है? तो ये स्केलर क्वांटिटी है। एक चीज जरा सा जानो, हम तुमको पढ़ाए क्या है, तो एक चीज पढ़ाए हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। जरा इसको याद रखना, ये किसी बुक बुक में तुमको नहीं मिलेगा, लेकिन यहां हम तुमको समझा रहे हैं, तुमको भी माइंड में रखना है। इलेक्ट्रिक फील्ड को जब वेक्टर फॉर्म में दिखाते हैं तब इसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। जब इसको इमेजिनरी फॉर्म में दिखाते हैं तो इसको कहते हैं इलेक्ट्रिक लाइंस, और जब इसको स्केलर फॉर्म में दिखाते हैं तो इसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। ये याद रखना। तो एक नया भी परिभाषा तुम दे सकते हो कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इलेक्ट्रिक फील्ड को दर्शाने का, इलेक्ट्रिक फील्ड को व्यक्त करने का स्केलर मेथड है। नहीं, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड को दर्शाने के लिए जिस स्केलर मेथड को हम प्रयोग में लाते हैं वही स्केलर मेथड हमारा है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। और इलेक्ट्रिक फील्ड को दर्शाने का जो इमेजिनरी मेथड है वो है इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस। और इलेक्ट्रिक फील्ड को दर्शाने का जो वेक्टर मेथड है वो है इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। नंबर तीन लिखिएगा, नंबर तीन लिखिएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड को, इलेक्ट्रिक फील्ड को दर्शाने का स्केलर मेथड, इलेक्ट्रिक फील्ड को दर्शाने का स्केलर मेथड इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहलाता है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहलाता है। तो कोई आपसे पूछेगा कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है, तुम ये भी बोल सकते हो कि इलेक्ट्रिक फील्ड को व्यक्त करने का स्केलर मेथड है। कौन? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तुम चाहो तो इसको लिख भी लो अपने कॉपी में ताकि याद रहेगा। इधर लिख लो इलेक्ट्रिक फील्ड और तीर लगा के यहां वेक्टर मेथड अगर है तो इसको हम लोग कहेंगे electric field intensity. Electric field imaginary method अगर कोई है तो उसको हम लोग कहेंगे इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस। और यदि कोई स्केलर मेथड है तो उसको हम लोग कहेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। ठीक है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड को व्यक्त करने का वेक्टर मेथड क्या कहलाएगा? तो electric field intensity. Electric field को व्यक्त करने का इमेजिनरी मेथड क्या कहलाएगा? Electric lines of forces. Electric field को व्यक्त करने का स्केलर मेथड क्या कहलाएगा? तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। ये तीनों बात याद रखना, ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। अब तुम समझ रहे होगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी अलग-अलग चीज है। नहीं, इलेक्ट्रिक फील्ड एक क्षेत्र है जिसको इलेक्ट्रिक फील्ड के द्वारा भी दर्शाया जा सकता है, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस के द्वारा भी दर्शाया जा सकता है और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के द्वारा भी दर्शाया जा सकता है, ठीक ना। तो अगर कोई पूछे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है तो ये क्षेत्र है। कोई पूछेगा कि क्या इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी सेम है, तो कहना है नहीं। ऐसे इतना ब्रेन बहुत कम लोगों के पास है, सच बात हम बता रहे हैं। ट्वेल्व का जो स्टडी करता है, पढ़ता या पढ़ाता है, जिसको बहुत ज्यादा ज्ञान नहीं है, वो ये समझता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी सेम है, नहीं, जबकि दोनों अलग-अलग चीज है। ठीक है छोटू, अब हम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पर न्यूमेरिकल को देखेंगे, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक ना। जैसे मान लो एक क्वेश्चन है ए और इस पर चार्ज है दो माइक्रोकुलम। दो माइक्रोकुलम से चार सेंटीमीटर की दूरी पर एक पॉइंट है पी, नहीं कहेगा पी पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान बताएँ। ठीक है, ये क्वेश्चन है। आइए देखते हैं दिया क्या है। तो चार्ज दिया है दो माइक्रोकुलम, ठीक, दो गुने दस पर पावर माइनस छह कुलम ये, और आर कितना है? आर है दो सेंटीमीटर। एसआई यूनिट तो है नहीं, मीटर में इसको बदलना पड़ेगा। दो गुने दस पर पावर माइनस दो मीटर। हमको निकालना क्या है? पोटेंशियल, नहीं, P पर पोटेंशियल। तो V बराबर फॉर्मूला क्या होता है? K Q by R। K का value nine into ten to the power nine, Q का वैल्यू दो गुने दस पर पावर माइनस छः और आर का वैल्यू दो गुने दस पर पावर माइनस दो। दो और दो कटा दो, हो जाएगा नौ गुने दस पर पावर तीन, ऊपर भेज दो दस पर पावर दो, तो V बराबर हमारा हो गया नौ गुने दस पर पावर पांच वोल्ट। ये हमारा हो गया इलेक्ट्रिक पोटेंशियल P point पर, क्लियर। और ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पॉजिटिव है, ठीक। अगला क्वेश्चन टू, क्वेश्चन टू, मान लेते हैं कि कोई चार्ज है माइनस पांच मिली कूलम्ब का, ठीक है, और यहां से पांच सेंटीमीटर की दूरी पर, नहीं पांच सेंटीमीटर नहीं, चार सेंटीमीटर ले लो, चार सेंटीमीटर की दूरी पर एक पॉइंट है P, तो P point पर पोटेंशियल प्राप्त करें, यह है क्वेश्चन। क्या क्या दिया है तो देखते हैं। Q कितना है तो माइनस पांच मिली कूलम्ब, माइनस पांच मिली के जगह पर दस पर पावर माइनस तीन कूलम्ब, और दूरी हमारा क्या है तो R बराबर है चार सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर में कितना मीटर, दस पर पावर माइनस दो मीटर, और हमको यहां से निकाल देना है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। हम जानते क्या है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हमारा हो जाएगा V बराबर के क्यू बाय are. नहीं तो V बराबर यहाँ पर K के जगह पर क्या रख देंगे, नौ गुने दस पर पावर नौ, और Q के जगह पर रख देंगे माइनस पांच गुने दस पर पावर माइनस तीन, और R के जगह पर रख देंगे चार गुने दस पर पावर माइनस दो। यहां से हमारा क्या हो जाएगा, नौ गुने दस पर पावर माइनस पांच माइनस पैंतालीस बटे चार, और यहां से हो गया नौ और दस पर पावर माइनस तीन, दस पर पावर छह, इसको ऊपर लेके चले जाओ दस पर पावर दो, तो V बराबर हमारा क्या हो गया चार, ये भी चार, और यहां से चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, और ये दस पर पावर आठ, तो हमारा पोटेंशियल हो गया माइनस ग्यारह दशमलव दो पांच गुने दस पर पावर आठ वोल्ट। तो इस तरह से हम लोग किसी एक चार्ज के कारण पॉइंट पर पोटेंशियल निकालेंगे, ठीक ना। ऐसा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब हम क्या करते हैं, चार्ज के संख्या को बढ़ाते हैं। अब दो चार्ज लेकर देखते हैं जरा सा। अब दो चार्ज लेते हैं, जैसे यहां पर एक ए ले लिए और कुछ भी मान लो, मान लेते हैं एक माइक्रोकूलम, ठीक है। फिर एक और चार्ज हम ले लेते हैं माइनस तीन माइक्रोकूलम, ठीक है, और ये दूरी हमारा दिया है चार सेंटीमीटर, और एक पॉइंट ले लो यहां से तीन सेंटीमीटर की दूरी पर P, और हमको इस P point पर पोटेंशियल निकालना है। P point पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को ज्ञात करें, ठीक है। P point पर हमको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है। तो सबसे पहले P point पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हम निकालेंगे, तो P point पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या तो इस चार्ज के कारण हमको मिलेगा, या इस चार्ज के कारण मिलेगा, लेकिन हमको कर रहा है टोटल, इसका मतलब हमको ए के कारण भी पोटेंशियल यहाँ निकालना है और बी के कारण भी यहाँ पोटेंशियल निकालना है और जोड़ देना है। याद रहे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल स्केलर है, इसलिए यहाँ वेक्टर फॉर्म का प्रयोग नहीं होगा, बल्कि साधारण रूप से जोड़ या घटाव करेंगे, ठीक ना। तो पहले देखते हैं ए के लिए, फॉर ए पॉइंट। तो ए पॉइंट के लिए जरा देखो चार्ज क्या है, तो चार्ज हमारा है एक माइक्रोकुलम्ब, मतलब एक गुने दस पर पावर माइनस छह कुलम्ब। अब ए से पी के बीच की दूरी देखो, ए से पी के बीच की दूरी है चार तीन सात सेंटीमीटर, मतलब सात गुने दस पर पावर माइनस दो मीटर, और ए के कारण पोटेंशियल निकालिए। हमको क्या पता है, तो हमको पता है वी ए बराबर वी ए बराबर के क्यू बाय are. तो यहां से क्या हो जाएगा, देखो वी ए तो के के जगह पर नौ गुने दस पर पावर नौ और क्यू के जगह पर एक गुने दस पर पावर माइनस छः और आर के जगह पर सात गुने दस पर पावर माइनस दो। तो यहां से हमारा हो जाएगा नौ बटे सात दस पर पावर तीन, ऊपर चला गया दस पर पावर दो। तो वी ए हमारा हो जाएगा एक दशमलव दो, एक दशमलव दो आठ गुने दस पर पावर पांच वोल्ट। ये हमारा हो गया ए पॉइंट पर पोटेंशियल, ठीक है। अब इसी तरह से बी पॉइंट के लिए हम निकालते हैं, तो इसको याद रखना है। ए पॉइंट के लिए पोटेंशियल हमको कितना मिल गया, एक दशमलव दो आठ गुने दस पर पावर पांच, एक दशमलव दो आठ गुने दस पर पावर पांच, ठीक है। अब बी पॉइंट के लिए निकालिए, बी पॉइंट के लिए क्या हो जाएगा, फॉर बी पॉइंट, तो बी पॉइंट के लिए अरे यार हम तो मिटा दिए, माइनस तीन माइक्रोकुलम था शायद, तो यहां हो जाएगा माइनस तीन गुने दस पर पावर माइनस छह कुलम। याद रहे हम लोग पोटेंशियल निकाल रहे हैं, इसलिए यहां माइनस का महत्व उसके मान में होगा, इसलिए यहां इसका डायरेक्शन नहीं होता है, इसलिए यहां माइनस डायरेक्शन नहीं बताएगा। तो माइनस जब डायरेक्शन नहीं बताएगा तो इसको हम लोग को लेना पड़ेगा, कंसीडर करना पड़ेगा। और आर हमारा है तीन, तीन गुने दस पर पावर माइनस दो मीटर, और यहां से हम बी पॉइंट के लिए पोटेंशियल निकाल लेंगे। क्या है बी पॉइंट का पोटेंशियल, तो वी बी बराबर हम लिखेंगे के क्यू बाय are, नौ गुने दस पर पावर नौ, और क्यू के जगह पर हम क्या रख देंगे, तो क्यू के जगह पर हम रख देंगे माइनस तीन गुने दस पर पावर माइनस छः, और आर के जगह पर लिख देंगे तीन गुने दस पर पावर माइनस दो। यहां से कटा दो, कितना ये हो जाएगा, तो VB बराबर हमारा हो जाएगा माइनस नौ गुने दस पर पावर तीन, और ऊपर चला जाएगा दस पर पावर दो, तो VB बराबर हो गया माइनस नौ गुने दस पर पावर पांच वोल्ट। ठीक है, इसलिए P पॉइंट पर टोटल पोटेंशियल तो V बराबर हो जाएगा V1 प्लस V2 मतलब VA और प्लस VB, और यहां से क्या हो जाएगा, तो VA का मान हमारा हो जाएगा एक दशमलव दो आठ गुने दस पर पावर पांच वोल्ट और प्लस VB कितना, तो माइनस नौ गुने दस पर पावर पांच वोल्ट। ये हो गया एक दशमलव दो आठ गुने दस पर पावर पांच माइनस नौ दस पर पावर पांच, ये हो जाएगा माइनस, अब माइनस नौ में से घटा दो एक दशमलव दो आठ, तो दो, ये सात और ये सात, मतलब माइनस सात दशमलव सात दो गुने दस पर पावर पांच वोल्ट। ठीक है, अब ऐसा नहीं कि इसको भी घटा के जीरो कर देना, ठीक ना, केवल और केवल ये जुड़ता या घटता है। ठीक है छोटू, अब इस तरह से एक पॉइंट, एक चार्ज और दो चार्ज के कारण हम लोग निकालते हैं। तो घर के लिए तुम क्वेश्चन लिखो इस तरह का, हम उम्मीद करेंगे कि तुम लोग जरूर बनाओगे। निम्न दिए गए चित्र में, निम्न दिए गए चित्र में P पॉइंट पर निम्न दिए गए चित्र में P point पर टोटल इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का मान ज्ञात करें। जरूर बनाना है। यह है माइनस पांच माइक्रोकुलम्ब, ये है माइनस दो माइक्रोकुलम्ब और ये P point है। ये हमारा है पांच सेंटीमीटर, ये हमारा है एक सेंटीमीटर, ठीक है। दूसरा, तीन चार्ज है, ठीक है। ये है हमारा दो माइक्रोकुलम्ब, ये है माइनस एक माइक्रोकुलम्ब, ये है चार माइक्रोकुलम्ब और ये है हमारा पॉइंट P। दो सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर। सी नंबर, दस माइक्रोकुलम्ब माइनस दस माइक्रोकुलम्ब, ठीक है। ये P point है, ये दूरी भी पांच सेंटीमीटर, ये दूरी भी पांच सेंटीमीटर। इस P point पर हमको निकालना है। डी, ये है माइनस बीस माइक्रोकुलम्ब, ये है दस माइक्रोकुलम्ब, ये है बीच वाला पॉइंट P, ये है दस सेंटीमीटर, ये है पांच सेंटीमीटर, ठीक है। एक और क्वेश्चन दे रहे हैं, क्योंकि तुम लोग को बनाना भी है इसलिए यहीं पर हम ये वीडियो रोकेंगे, ठीक ना। और फिर हम लोग इसके बाद का न्यूमेरिकल हम लोग आगे के वीडियो में देखेंगे। प्लीज बनाना जरूर घर में, क्योंकि नहीं बनाओगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा। ये माइनस एक माइक्रोकुलम्ब है, ये है, अ, दो माइक्रोकुलम्ब और ये है, अ, माइनस तीन माइक्रोकुलम्ब और ये है P point. तीन सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर, ये एक सेंटीमीटर है, ठीक है। और P point पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है, ठीक है बाबू। एक एक क्वेश्चन को बनाना है, ठीक ना। और कहीं भी कंफ्यूजन हो तो फोन करना है, मैसेज नहीं कीजिए, सीधे फोन कीजिए, ठीक ना। कोई भी दिक्कत हो तो बहुत बहुत धन्यवाद।